सवाल कौन सा सुल्तान एक नया धर्म शुरू करना चाहता था लेकिन उलेमाओं ने इस कदम का विरोध किया? A. Balban, B. Alauddin, C. Muhammad Tughlaq, D. Iltutmish. सही उत्तर है बी. अलाउद्दीन। सवाल दिल्ली के किस सुल्तान ने सिकंदर महान की उपाधि धारण की थी? A. Balban, B. Alauddin Khilji, C. Muhammad bin Tughlaq, D. Sikandar Lodi. सही उत्तर है बी. अलाउद्दीन खिलजी। सवाल, जब उन्होंने राजत्व प्राप्त किया तो वे शरीयत के नियमों और आदेशों से पूरी तरह स्वतंत्र थे। बर्नी ने ये कथन किस सुल्तान के लिए दिया था? A. Iltutmish, B. Balban, C. Alauddin Khilji, D. Muhammad Tughlaq. सही उत्तर है सी. अलाउद्दीन खिलजी। सवाल दिल्ली सल्तनत के किस वंश ने सबसे कम समय तक शासन किया? A. Khilji, B. Tughlaq, C. Sayyid, D. Lodi. सही उत्तर है ए. खिलजी। सवाल अलाउद्दीन खिलजी के सेनापतियों में मंगोलों से लड़ते हुए कौन मारा गया? A. Zafar Khan, B. Nusrat Khan, C. Alp Khan, D. Ulugh Khan. सही उत्तर है ए. जफर खान। सवाल पद्मिनी अलाउद्दीन की चित्तौड़ की विजय से जुड़ी है की पत्नी थी? A. Maharana Pratap Singh, B. Ranjit Singh, C. Raja Man Singh, D. Rana Ratan Singh. सही उत्तर है डी. राणा रतन सिंह। सवाल अलाउद्दीन खिलजी के आक्रमण के समय देवगिरी का शासक कौन था? A. Ramchandra Dev, B. Prataprudra Dev, C. Malik Kafur, D. Rana Ratan Singh. सही उत्तर है ए. रामचंद्र देव। सवाल वारंगल में 1303 में काकतीय शासकों की सेना ने किसकी सेना को हराया था? ए. इल्तुतमिश के, बी. बलबन के, सी. अलाउद्दीन खिलजी का, डी. मुहम्मद तुगलक के।
सही उत्तर है सी. अलाउद्दीन खिलजी का। सवाल किस सुल्तान के शासन काल में खालिसा भूमि का बड़े पैमाने पर विकास हुआ था? A. Ghiyasuddin Balban, B. Alauddin Khilji, C. Muhammad bin Tughlaq, D. Firoz Shah Tughlaq. सही उत्तर है बी. अलाउद्दीन खिलजी। सवाल जिस सुल्तान के बारे में कहा जाता है कि उसने भू राजस्व को उपज का आधा कर दिया था। A. Balban, B. Alauddin Khilji, C. Muhammad bin Tughlaq, D. Firoz Tughlaq. सही उत्तर है बी. अलाउद्दीन खिलजी। सवाल निम्नलिखित में से किस सुल्तान ने बाजार सुधार की शुरुआत की? A. Jalaluddin Khilji, B. Alauddin Khilji, C. Muhammad Tughlaq, D. Balban. सही उत्तर है बी. अलाउद्दीन खिलजी।